हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हमारा संडे क्यू एन है जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश करता हूँ। अगर किसी क्वेश्चन छूट जाता है then I am really sorry for that, लेकिन उसके लिए ज्यादा मैं कुछ कर नहीं सकता हूँ। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे संडे क्यू एन ए की पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन पूछा इनविंसिबल बॉट ने, बोलते हैं Anti Reflective Tempered Glass जो है iPhone 14 Pro Max के लिए आता है क्या S24 जैसा? तो बहुत सारे आते हैं एंटी रिफ्लेक्टिव वाले, मैट फिनिश वाले, लेकिन S24 Ultra, S24 आपने लिखा है, लेकिन अल्ट्रा के अंदर जो Anti Reflective स्क्रीन है उसके साथ जाने के लिए Samsung ने स्पेशली वो टेम्पर्ड ग्लास जो है बनाया। एक्चुअली वो टेम्पर्ड ग्लास नहीं है, प्लास्टिक स्क्रीन प्रोटेक्टर है, इतना कुछ ग्रेट नहीं है क्वालिटी में, स्क्रैचेस वगैरह आराम से आ जाते हैं उसके ऊपर, लेकिन स्क्रीन को तो बचा लेता है, गिरने से स्क्रीन को नहीं बचाएगा, मतलब ड्रॉप प्रोटेक्शन तो नहीं दे पाएगा, लेकिन स्क्रैचेस से बचा लेता है। तो वैसे टाइप के 14 Pro Max के लिए भी आपको इजीली मिल जाएंगे, मैट फिनिश वाला आप ले सकते हो। और बोलते हैं S24 में क्या रिमूव कर रहा है Samsung AI features और ये चीटिंग है पब्लिक के साथ। तो एक साल का उन्होंने वैसे ही बोला था 2025 के एंड तक ही ये सब फ्री रहेंगे, रिमूव नहीं करेगा, लेकिन उसके बाद आपको पे करना पड़ेगा उन फीचर्स के लिए। और ये जो AI features इसके अंदर है इसमें से कुछ ही जो है मुझे बहुत ज्यादा यूजफुल लगते हैं। एक तो वो सर्कल टू सर्च वाला है, वो भी सर्च करने के लिए नहीं बट मोबाइल नंबर कॉपी वगैरह करने के लिए काम आ जाता है। और दूसरा जो ट्रांसलेट का ऑप्शन है या व्हाट्सएप में पंक्चुएशन का ऑप्शन है, ग्रामर चेक करने का ऑप्शन है, व्हाट्सएप में किसी भी मैसेजिंग ऐप में यूज कर सकते हैं, वो एक अच्छा लगता है मुझे। इसके अलावा ज्यादा कुछ ग्रेट फीचर्स मुझे एआई वाले इसमें नहीं लगते, जो कि आप रोज यूज करेंगे, है तो अच्छे, लेकिन रोज यूज करने के लिए ये दो ही ठीक लगते हैं मुझे। अल्लू बोलते हैं iPhone 13 लेना है, ये समझ नहीं आ रहा कि कहाँ से खरीदूं, local shop, Apple store, Croma कहाँ से लूं, थर्ड पार्टी जिससे मुझे बेस्ट ऑफर मिल सके वहां से लूं क्या? कहीं से भी आप ले सकते हैं, जहां से आपको बेस्ट ऑफर मिलता है वहां से लीजिए, लेकिन मेक श्योर कीजिए कि वो इंडियन यूनिट है, उस पर इंडिया की एमआरपी का स्टिकर है और उसके साथ आपको एक बिल मिले जो आपके नाम का हो और वो जीएसटी इनवॉइस हो। जहां कहीं से आपको मिले आप ले सकते हो, बेस्ट ऑफर जहां से मिलता है वहां से लीजिए। सैयद अमान बोलते हैं काफी सारे iPhone यूजर्स को, iPhone 14 यूजर्स को ये प्रॉब्लम आ रहा है कि सेल्फी में पोर्ट्रेट जो है वर्क नहीं कर रहा है, और यूट्यूब पे भी बहुत सारे वीडियोस देखा, रीसेट भी किया, सेटिंग्स भी ट्राई की, फिर भी ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो बिल्कुल ये प्रॉब्लम आ रहा है तो आपका फोन वारंटी में है तो जाके सर्विस सेंटर में दिखाइए, और नहीं है तो एक बार जो है फोन को रीसेट कीजिए, क्योंकि मैंने भी इसके बारे में स्टडी किया है, रीसेट करने से प्रॉब्लम जाता है लेकिन फिर से प्रॉब्लम आ जाता है। तो अगर आपको ये इशू आ रहा है तो यही आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं, आप एक बार सर्विस सेंटर में दिखाएंगे तो ज्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। तेजस बोलते हैं लास्ट टू वीक से क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि MacBook Air M1 constantly charge पे रखने पे क्या इससे बैटरी इफेक्ट होती है क्या, और मुझे एक डुअल पोर्ट चार्जर सजेस्ट कीजिए अपने मैकबुक और iPhone को फास्ट चार्ज करने के लिए। और वर्टस और टाइगन में से आपका ओपिनियन क्या है? देखो मेरे पास तो टाइगन है तो टाइगन तो मुझे अच्छी लगती है, वर्टस भी अच्छी है क्योंकि उसके अंदर आपको बूट स्पेस ज्यादा देखने मिलता है और सेडान का लुक थोड़ा अच्छा आता है। बाकी टाइगन में ग्राउंड क्लियरेंस थोड़ी सी आपको बेटर मिल जाती है, तो आपका जो भी चॉइस है उसके लिए आप जा सकते हैं। रही बात डुअल पोर्ट चार्जर की मैकबुक और iPhone के लिए, तो एप्पल का आप ले सकते हो डुअल पोर्ट वाला, वो चार्जर से आप मैकबुक एयर आपका और आपका iPhone जो है वो चार्ज कर सकते हैं, सेफेस्ट तो वही है। और यहाँ पे पूछ रहे कि कॉन्स्टेंटली चार्ज पे रख सकते हैं, बिल्कुल आप रख सकते हैं। एक लेवल की जाने के बाद जो है वो बैटरी से नहीं बल्कि जो आपका चार्जर है उसको पावर सोर्स बना के आपके मैकबुक को रन करेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। क्लिंटन बोलते हैं eighty five thousand rupees cash है, सेल बडी पे कॉल किया तो 14 Pro Max न्यू जो है 95,000 का आ रहा था और 15 Pro Max 125 का आ रहा था। मेरी रिक्वायरमेंट बड़ी बैटरी लाइफ है, क्या 14 Pro Max का गोल्ड कलर 15 Pro Max के टाइटेनियम से बेटर है क्या? तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ, जब भी आप इतना पैसे स्पेंड कर रहे हो तो कोशिश कीजिए कि लेटेस्ट के लिए जाए। 14 Pro Max 95 का है, 15 Pro Max 125 का है, तो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो 125 देके, 35,000 एक्स्ट्रा देके या 30,000 एक्स्ट्रा देके आप उसके लिए जा सकते हो, तो जाइए जरूर। नहीं जा सकते तो फिर आपकी मर्जी है, फिर आपको 14 Pro Max के साथ ही सेटल करना पड़ेगा। पहली बात तो बजट का इशू साइड में रखिए, अगर बजट है आपका तो अलग बात है, अदरवाइज फिर क्या फर्क पड़ता है आपको कलर किसमें बेटर है और किसमें नहीं। आपका जो बजट है वो जो अलाउ करेगा उसके लिए आपको जाना पड़ेगा, लेकिन बजट आपका अनलिमिटेड है, यानी कि 125 तक आप स्पेंड कर सकते हो, तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा 15 Pro Max के लिए जाइए, ओवरऑल बेटर फोन है। सिर्फ वो शाइनी फिनिश वाला स्टेनलेस स्टील वो चक्कर में मत जाइए, ये ओवरऑल एक बेटर फोन है सभी एस्पेक्ट्स में। कैमरा भी इसका बेटर है, इसमें आपको फाइव एक्स टेलीफोटो भी मिल जाता है और सबसे बेस्ट इसमें यूएसबी टाइप सी भी मिल जाता है, तो ये ही बेटर फोन है 14 Pro Max के मुकाबले अगर आप स्पेंड कर सकते हो तो। हंटर्स ब्लॉग बोल रहे हैं कि मैं स्टूडेंट हूँ जिसके पास iPhone 12 है, 81% बैटरी हेल्थ हो चुकी है, आठ हजार आठ सौ रुपए देकर इसको रिप्लेस करवाऊं या फिर नया iPhone ले लूं, बैटरी रिप्लेसमेंट करूं या नहीं करूं, ये बताइए मुझे, मेरा डेढ़ साल पुराना फोन है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि बैटरी हेल्थ आपकी हंड्रेड परसेंट हो जाएगी बैटरी चेंज करने के बाद, तो आपका फोन सब कुछ सही करेगा और आप उससे सेटिस्फाइड रहेंगे, तो जरूर आप आठ हजार रुपए स्पेंड करके बैटरी रिप्लेस करवा लीजिए। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि नहीं, उसके बाद मुझे लगे कैमरा अपग्रेड करना चाहिए था और मुझे ऐसा लगता है कि बैटरी और बड़ी होनी चाहिए थी, ज्यादा बैटरी लाइफ मिलनी चाहिए थी या ज्यादा स्टोरेज चाहिए था, तो उस केस में फिर आपको नए फोन के लिए जाना ही पड़ेगा। तो उससे अच्छा अभी आप चेंज करके नया iPhone ले लीजिए, दोनों में से एक चूज आपको खुद करना होगा। स्लेयर गेमिंग बोलते हैं कि iPhone 15 Pro Max USA से और दुबई से जो है प्राइस सेम है, वहां पे दुबई के रीसेलर जो है वो जापान हांगकांग वेरिएंट्स भी सेल कर रहे हैं। यूएस वाला लूं या फिर दुबई वाला लूं, कोई डिफरेंस रहेगा क्या यूएस जापान मॉडल के बीच में? देखिए, आपको अगर दुबई से iPhone लेना है और इंडिया में भी उसकी वारंटी क्लेम करनी है तो दुबई के एप्पल स्टोर से आप दुबई मॉडल वाला ही, यानी कि मिडिल ईस्ट वाला, यूएई वाला मॉडल वाला ही iPhone ले लीजिए। लेकिन अगर आपको चलता है तो आप मीना बाजार से भी ले सकते हैं इनमें से कोई भी iPhone, और वारंटी उसकी भी क्लेम कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी कोई भी मॉडल लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, जो सस्ता मिल रहा है वो भी आप ले सकते हैं, या फिर फॉर पीस ऑफ माइंड आप दुबई के एप्पल स्टोर से भी फोन ले सकते हैं। दीपक कपूर बोल रहे हैं कि 14 प्रो को एक साल सात महीने हो गए हैं और बैटरी हेल्थ 86% पे है और साइकिल काउंट जो है 479 है, तो क्या हजार साइकिल से पहले मेरा फोन की बैटरी 80% नीचे गई तो क्या फ्री में मुझे बैटरी रिप्लेस मिलेगी क्या? सबसे पहली बात, आपका फोन जब आउट ऑफ वारंटी है तो क्यों आपको Apple free of cost battery replacement देगा? तो यही आपका जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको मिल चुका है और आपका जो क्वेश्चन है वो खत्म हो चुका है। और दूसरी बात, आपकी जो बैटरी साइकिल काउंट है वो हजार से पहले 80% जाना नहीं, 500 साइकिल में ही 80% नीचे जाती है तब आप क्लेम कर सकते हैं, क्योंकि एप्पल का जो दावा है वो यही है कि 80% रिटेन करेगी बैटरी हेल्थ आपकी iPhone 14 सीरीज अगर 500 साइकिल काउंट हो जाते हैं उसके तो। और हजार साइकिल काउंट किसके लिए? वो iPhone 15 सीरीज के लिए। तो सबसे पहली बात, आपका जो iPhone है आउट ऑफ वारंटी, तो ये क्वेश्चन बनता ही नहीं है। फाइन ट्यून्स बोलते हैं iPhone 13 49,000 में मिल रहा है और iPhone टेन एस मैक्स चौबीस हजार में मिल रहा है, कौन सा डील बेस्ट है? भाई इतना पुराना क्यों ले रहे हो टेन एस मैक्स? अभी हो सकता है उस पर iOS 18 का अपडेट भी ना आए तो iPhone 13 ही लेना चाहिए। परमार बोलते हैं मैंने आपके अगले वीडियो में बोला था भाई, आपने मेरा नंबर नहीं आया, अगले वीडियो में मेरा क्वेश्चन का आंसर देना। आपने अगले वीडियो में कैसे बोला? अगला वीडियो तो अगले हफ्ते आने वाला है ना। तो यहाँ पे ये बोलते हैं कि 14 Pro Max बेटर है या 15 प्लस, प्लीज टेल मी। देखिए ओवरऑल बेटर फोन एक्सेप्ट फॉर USB type C पोर्ट जो है वो 14 Pro Max ही है। 15 प्लस में सिर्फ और सिर्फ यूएसबी टाइप सी पोर्ट जो है वो मुझे बेटर लगता है 14 Pro Max के मुकाबले, और मैं इसका कंपैरिजन कर भी चुका हूँ। आशु सेठिया बोलते हैं मैं मैप्स बहुत यूज करता हूँ, 11 घंटे पर डे यूज करता हूँ, तो बैटरी पे इफेक्ट पड़ेगा क्या? मैं मैप्स के लिए अलग एंड्रॉइड फोन ले लूँ, क्योंकि मैप्स ही मुझे जो है 15 Pro Max पे ज्यादा चलाना होता है, जो कि मेरा प्राइमरी फोन है और 4 से 5 साल यूज करता हूँ। देखो पंद्रह हजार रुपए का आप एंड्रॉइड फोन लेंगे, उससे अच्छा आप इसकी बैटरी भी तो रिप्लेस करवा सकते हैं ना। हाँ, अगर आपको कार में ही चिपका के रखना है फोन को डैशबोर्ड पे और पूरा टाइम आपको जो है मैप्स ही उस पर चलाने हैं, आपको ऐसा बिजनेस करते हो या पूरा टाइम ट्रैवल करते हो, तो इन that case वो सेंस बनता है कि आप एंड्रॉइड फोन ले लो या फिर एक एंड्रॉइड सिस्टम लगवा लो अपने कार के अंदर, या फिर ऐसा सिस्टम लगा लो जिसमें एप्पल कार प्ले है, उससे क्या आपका फोन मिरर हो जाएगा वहां पे और आपके फोन का जो मैप्स है एप्पल कार प्ले के थ्रू वहां चलेगा, तो उस केस में आपका फोन गर्म नहीं होगा। लेकिन आपको वहां पे ये ऑप्शन नहीं है आपकी कार में, आप ट्रैवल जिस तरीके से कर रहे हो, हो सकता है बाइक पे कर रहे होंगे, तो उस केस में पूरा टाइम अगर फोन वहां पे लगा के रखना है तो एंड्रॉइड फोन ले लो। अगर आपको ये हैसल नहीं चाहिए तो iPhone ही यूज करो, जब बैटरी डाउन हो जाएगी उसकी हेल्थ तो उस टाइम पे उसकी बैटरी रिप्लेस आप करवा सकते हो और इससे तो कम ही पैसा लगेगा आपको। अक्षय का क्वेश्चन है कि चार पांच महीने पहले एप्पल वॉच 8 सेलुलर वाली ली थी इन्होंने, लेकिन जब इसको एक्टिव करने जा रहे हैं, जियो पे रजिस्टर करने जा रहे हैं, तो वहां पे सीरीज 7 दिखा रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है? ऐसा क्यों हो रहा है? इसका सिंपल आंसर ये है कि उनके डेटाबेस में जो आपके वॉच का सीरियल नंबर वगैरह होगा उसकी वजह से वहां पे सीरीज 7 दिखा रहा है। लेकिन डरने की कोई जरूरत नहीं, आपने फ्लिपकार्ट से ली है और फ्लिपकार्ट भी एप्पल ऑथराइज रीसेलर है और आप वॉच पे देख भी सकते हैं, बिल पे वॉच पे भी लिखा रहता है कि कौन सी सीरीज की वॉच है, तो इसमें डरने की कोई बात नहीं है, सिर्फ एक टेक्निकल एरर है। टेक्निकल लैड बोलते हैं क्या iPhone 13 में नॉर्मल किसी भी कंपनी के जैसे नॉइज वगैरह के ईयरबड्स काम करते क्या? बिल्कुल किसी भी कंपनी के ईयरबड जो है iPhone में काम करते। विशाल बोलते हैं कि सैमसंग और एप्पल में से शो ऑफ ज्यादा किसमें है, मैं iPhone 15 लूं या S22 ultra लूं, I am a normal user. अगर आप S22 ultra नहीं S24 ultra भी ले लेंगे, कोई इतना नोटिस करने वाला नहीं है। आज तक मुझे एक या दो बंदों ने ही पूछा होगा कि भाई ये कौन सा फोन है, S24 ultra है या 23 अल्ट्रा, ये उनका डाउट रहता है, तो उसको ही मैंने बताया। अदरवाइज अगर आप iPhone यूज करते हैं तो चार लोग मुड़ के जरूर आपको देखते हैं। डिपेंड भी करता है आप कहाँ पे हो। अगर बहुत ही ज्यादा हाई सोसाइटी वाले एरिया में तो नहीं देखेंगे ऑब्वियसली लोग, क्योंकि वहां पे सबके पास iPhone होता है। लेकिन आप ऐसी जगह पे जाते हो जहाँ पे लोगों के पास जनरली महंगे फोन नहीं होते, तो वहां पे सैमसंग का महंगा फोन और एप्पल का महंगा फोन में एप्पल के महंगे फोन को ज्यादा जो है अटेंशन मिलेगा, तो उसके लिए आपको लेना है तो वो ले सकते हैं। सागर गायकवाड़ बोलते हैं iPhone 13 one twenty eight GB use कर रहा हूँ, ढाई साल से स्टोरेज खत्म हो रहा है। एक शॉप है पुणे में जो एक्सटेंड करके दे सकता है without affecting the device, storage बढ़ा के दे सकता है, तो करूँ क्या? बिल्कुल आप कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे स्टोर्स है। बाकी वो सही से चलेगा नहीं चलेगा वो स्टोर वाले की जिम्मेदारी है और आपको उसके बारे में सोच के डिसीजन लेना चाहिए। सुलेमान मीर बोलते हैं कि इनके खुद के 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स हो गए यूट्यूब पर, तो आप अपने यूट्यूब चैनल का नाम भी लिखते तो मैं जरूर चेक करता। ये व्लॉग्स वगैरह शायद बनाते हैं, इन्होंने पहले भी कई बार क्वेश्चन पूछा है। तो ये बोलते हैं एचपी का Laptop है इनका और ये लैग कर रहा है, तो क्या आईमैक लेना चाहिए या मैक मिनी लेना चाहिए, दोनों में क्या फर्क है? और उनके चैनल पे वो कुछ गिव अवे रखना चाहते हैं, मोटरसाइकिल गिव अवे करना चाहते हैं, तो ये किस तरीके से कर सकते हैं? वो तो आपको रैंडम कमेंट पिकर से कमेंट चूज करके आपने जो भी कंडीशन रखी होगी उस हिसाब से चूज करके आप रख सकते हैं। रही बात अगर आपको ट्रैवल करना होता है यहाँ वहाँ और आपका एडिटर भी साथ जाता है जिस पे आप एडिट करते हो मशीन पे, उसको साथ लेके जाना चाहते हो, आईमैक और मैक मिनी जो है आपके काम नहीं आने वाला है। और आई और मैक मिनी में से कौन सा बेटर आप ले सकते हैं? तो मैक मिनी मुझे लगता है बेटर रहेगा आपके लिए। बाकी आई मैक का M3 model आ गया है, मैक मिनी में M3 model नहीं आया है, लेकिन आप मैक मिनी को थोड़ा सा अपग्रेड करके अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं और थोड़ा सा कॉस्ट भी उसका आपको कम पड़ जाएगा, मतलब सेम कॉस्ट में आपको ज्यादा बेटर कॉन्फ़िगरेशन और ज्यादा रैम भी देखने मिल जाएगा। तो इन दोनों में से आपको लेना है तो मैक मिनी ठीक है, बट अपग्रेडेड कॉन्फ़िगरेशन के साथ, ज्यादा रैम के साथ। अदरवाइज मैकबुक लेंगे तो बेहतर रहेगा। अभी आपके एक मिलियन हुए हैं, दो मिलियन होने में टाइम नहीं लगेगा अगर इतनी स्पीड से आप बढ़ रहे हो तो, और पैसा भी आएगा तो उस हिसाब से आप सोच समझ के जो है अच्छा डिवाइस लीजिए, क्योंकि उसको फिर बेच के आपको फिर एक और डिवाइस लेना पड़ेगा। सैयद मजर बोलते हैं iPhone टेन are क्या iOS 18 सपोर्ट करेगा? ज्यादा करके नहीं करेगा। और बोलते हैं Islamic date iPhone lock screen पे कैसे ऐड करूं? तो उसमें आप सेटिंग्स के अंदर कैलेंडर में जाके ऑल्टरनेटिव कैलेंडर में जाके जो हिजरी कैलेंडर है उसको आप चूज कर सकते हैं। चाइनीज भी है, बहुत सारे कैलेंडर है, देख सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन इनका ये है कि अपने iPhone को सैमसंग के अडाप्टर से मैं चार्ज कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। यश बोलते हैं iPhone 11 बीस हजार रुपए में कैशिफाई से लेना चाहिए या ControlZ से लेना चाहिए, प्लीज बताओ। तो iPhone 11 मैंने ControlZ का लिया था, मुझे फोन अच्छा लगा। बाकी पार्ट्स वगैरह वो लोग चेंज करते हैं, लेकिन कंडीशन बहुत अच्छी रखते हैं, जिसकी वजह से आप उसको ले सकते हैं। बाकी कैशिफाई का iPhone 11 मैंने ट्राई नहीं किया अभी तक। वत्सल राठौड़ बोलते हैं कि एप्पल वॉच सेवन लेके, आई वॉच आप लोग मत लिखा कीजिए, आई वॉच नाम का कोई प्रोडक्ट नहीं है एप्पल का, एप्पल वॉच बोलते हैं उसको। आप लोग यूजर है ना एप्पल के, आप एप्पल वॉच यूज करते हैं तो उसका प्रोडक्ट का नाम भी आप सही लिखो, क्योंकि मेरे मुंह से फिर आई वॉच निकल जाता है, मुझे अच्छा नहीं लगता वो। तो एप्पल वॉच सेवन लेके जो है सीरीज सेवन लेके ये वाटर पार्क में गए थे, लेकिन वहां पे पानी से वो वॉच खराब हो गई, जबकि वाटर प्रूफ है तो खराब क्यों हुई? देखिए बहुत ज्यादा वाटर रेजिस्टेंट है एप्पल वॉच, काफी डीप पानी में आप लेके जा सकते हो, लेकिन हो सकता है कुछ इंपैक्ट लगने से या कोई भी वजह से, या आपकी वॉच जो है उसके अंदर कहीं कोई रबर की सील जो है वो खराब हो गई होगी, जिसकी वजह से पानी अंदर चला गया। और एप्पल वॉच को जब पानी में लेके जाते हो तो बाहर निकलने के बाद वाटर इजेक्ट भी आपको उसका रन करना होता है जो उसके कंट्रोल पैनल में होता है, तो वो आपने नहीं किया होगा, जिसकी वजह से वॉच आपकी खराब हो गई, ये वजह हो सकती है। उपंगसू बोलते हैं कि ओरिजिनल एप्पल का सिलिकॉन केस मैंने अमेजॉन से लिया था, लेकिन वो एक महीने के अंदर ही खराब होने लग गया है, तो क्या मैं इसको एप्पल सर्विस सेंटर से रिप्लेस करवा सकता हूँ क्या? तो इसको आप जाके एप्पल सर्विस सेंटर में दिखाइए, अगर फिजिकल डैमेज आपकी तरफ से नहीं हुआ है, नॉर्मल यूजेज के अंदर ही डैमेज हुआ है, तो वो लोग रिप्लेस करके आपको देंगे, क्योंकि वारंटी तो होती है सब चीजों की। खान एंटरप्राइजेस बोलते हैं एप्पल की बिक्री कम हो गई है सैमसंग से, सैमसंग बिक्री में आगे निकल गया ग्लोबल मार्केट में, तो बिल्कुल ये चीज हुई है। कभी एप्पल आगे जाता है, कभी सैमसंग आगे जाता है, दोनों वन और टू नंबर पे रहते हैं। लेकिन सैमसंग के जो फोन ज्यादा बिके हैं और एप्पल के जो फोन ज्यादा बिकते हैं, दोनों के अंदर अगर आप देखें एक्चुअल में डिटेल में देखें, सिर्फ ये मत देखिए कि सैमसंग नंबर वन पे चला गया या एप्पल नंबर वन पे चला गया। एप्पल के महंगे फोन जो है वो ज्यादा बिकते हैं और सैमसंग के सस्ते फोन जो है ए सीरीज के वो ज्यादा बिकते हैं, क्योंकि जनरल पब्लिक जो उस रेंज में देखती है फोन जाके बीस हजार तीस हजार के, तो वो सैमसंग के जो है उन फोन को कंसिडर करती है, लेकिन महंगे फोन के सेगमेंट में सैमसंग कंसिडर नहीं करते पब्लिक, इसलिए एस सीरीज कभी भी आपको ये लिस्ट में देखने मुश्किल से ही मिलेगी। पूनम बोलती है कि iPhone 13 यूज करे दो साल से, इन्होंने डिस्प्ले भी चेंज करवाया, उनका क्योंकि ग्रीन स्क्रीन आ गया था, पच्चीस हजार रुपए दिए थे। अभी ये बोलती है क्या मैं अपने iPhone 13 को चेंज कर लूंगा, मुझे डर लग रहा है iPhone 15 से, मेरे पास लिमिटेड बजट है। बिल्कुल आप कीजिए, अभी iPhone 15 पे ऑफर्स भी बहुत अच्छे हैं और iPhone 13 की आपको वैल्यू भी अच्छी मिल जाएगी और एक्सचेंज बोनस भी, तो कर लेना ही बेटर है। रैपर्स म्यूजिक का क्वेश्चन जो है आप लोग भी पढ़िए, मैं भी पढ़ के आपको सुनाता हूँ। ऐसे लोगों से जो है इंटरनेट ही घर वालों ने छीन लेना चाहिए और इनका फोन भी कहीं छुपा देना चाहिए, उसको बेच देना चाहिए और इनकी पढ़ाई पे जो है उसको लगाना चाहिए। इनको बिल्कुल भी जो है इंटरनेट का यूज नहीं करना चाहिए। क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूँ? क्योंकि लिखते कमेंट में गिव अवे दूंगा बोल के, उसके बाद अता पता नहीं है यूट्यूबर का, भरोसा मत करो, अब से वीडियो देखना बंद और अनसब्सक्राइब कर दिया। मेरे भाई अच्छा हो गया आप कमेंट देखा और मैंने उस कमेंट को डिलीट किया, क्योंकि वो स्कैमर्स जो होते हैं उनका कमेंट होता है आपके कमेंट के नीचे और वो आपको टेलीग्राम पे बुलाते हैं। अच्छा हो गया वो कमेंट मैंने देखा और डिलीट कर दिया, वरना आपके खुद के पांच हजार, छह हजार, दस हजार, पचास हजार, पता नहीं कितने वो लोग लूट के ले जाते। थोड़ा सा दिमाग और अक्ल जो ऊपर ने आपको दिया है उसका इस्तेमाल करो, अगर नहीं दिया है तो थोड़ा बादाम का सेवन करो, क्योंकि जहां पे कमेंट लिख के आता है उस पर लिखा होता है Telegram me at Nabeel Nawab, ऐसा कुछ टाइप का नाम लिखा जाता है, जबकि मेरा नाम क्या है, चैनल का नाम Nabeel Nawab है, उसके आगे वेरिफिकेशन टिक भी है। तो आपको इतना समझ में नहीं आता तो घर वालों को बोलिए कि आपका इंटरनेट छीन ले वो लोग। फॉरगॉटन मेनेस ये बोलते हैं कि मेरा iPhone 8 प्लस में बैंकिंग एप्लीकेशन नहीं चल रहा है, iOS 17 पे अपडेट करने के लिए बोल रहा है, पॉसिबल है क्या? विदाउट iOS 17 जो है आपके बैंकिंग एप्लीकेशन नहीं चलेंगे, क्योंकि जो बैंकिंग एप्लीकेशन है या बैंक से उनका ये रूल होता है कि आप जो है लेटेस्ट ओएस पे रहेंगे तभी वो चलेंगे। क्यों ऐसा है? क्योंकि जो आपकी सेफ्टी है, सिक्योरिटी है, प्राइवेसी है, वो अगर कॉम्प्रोमाइज होती है तो इनके ऐप में से आपका कोई पैसा अगर चुरा लेता है तो इनके ऊपर भी लायबिलिटी आ जाती है, इसलिए आपको वो चीज करनी होगी। धर्मेश मारू बोलते हैं कि मैं अगर दुबई के मीना बाजार से फोन ले लूं और वारंटी क्लेम सर्विस सेंटर पे कराऊं और कुछ ना बताऊं कि मीना बाजार से फोन लिया है, उनको बोलूं iPhone वारंटी शो हो रही है तो आपको देनी पड़ेगी, तो मैं ऐसा करके लड़के वारंटी ले सकता हूँ। बिल्कुल आप कर सकते हो ऐसा, क्योंकि ऐसा बहुत लोग करते हैं। लेकिन अगर आप डर गए, कुछ लोग डर जाते हैं, मतलब आपको तो प्रैक्टिस है तो आप कर सकते हैं कि भाई मैंने फोन लिया था वहां से, बिल नहीं है, शॉप का बिल है, ये देखो, तो फिर हो गया, फिर आपको वारंटी नहीं देने वाले, क्योंकि इंडिया के एप्पल के सर्विस सेंटर जो थर्ड पार्टी वाले उनमें काम करने वाले इतने भी कोई सीधे नहीं। रॉ गेमर्स बोलते हैं कि 15 Pro Max लिया है, बाहर से चोरी हो गया बोल के यहाँ मंगवाया, उसकी इंश्योरेंस पॉलिसी थी, उसको अपडेट करने पे लॉक लग गया है, क्या करे, प्लीज हेल्प मी, लॉक खुल सकता है क्या? और इन्होंने लिखा है आप, मैं आपका पुराना सब्सक्राइबर हूँ। अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर हो, हमेशा मैं आपको बोलता हूँ ऐसी अनएथिकल चीजें मत करो। बाहर से फॉरेन से कहीं पे भी लोग जो है कॉलिंग प्लान के साथ एक फोन लेते हैं, बहुत ही सस्ता, कुछ डॉलर्स पर मंथ में, इंडिया लाके अपने रिश्तेदारों को या फ्रेंड्स को बेच देते हैं, वहां बताते कि चोरी हो गया और इंश्योरेंस से नया फोन उनको मिल जाता है, तो यहाँ का फोन जो है का पैसा उनको मिल जाता है और वो फोन फ्री पड़ जाता है और एक और फोन जो है उनको मिल जाता है। तो ये सब जो है चोरी ही है। आप बोले चोरी हो गया, लेकिन चोरी करने वाले वो खुद है और चोर का साथ देने वाले आप खुद हो जाएंगे। तो ये काम कभी भी करना नहीं है। बाकी आपको खुद तलाश करना होगा मार्केट में घूम के कि इसका लॉक खोल सकता है नहीं खुल सकता है, लेकिन आगे से ये काम बिल्कुल भी मत करना, ये चोरी में ही कंसिडर किया जाएगा और गलत काम मत कीजिए आप। ट्रिप बोलते हैं कि मेरा यूट्यूब चैनल रन कर रहा हूँ, iPhone 15 Pro Max से रिकॉर्ड करता हूँ वीडियोस, फोन का सभी एक्सेसरीज आपके कहने पे यूज कर रहा हूँ, टोटेम का यूज कर रहा हूँ, मुझे कोई स्टैंड सजेस्ट कीजिए जिसमें फोन हैंग कर सकूं, मेरे पास फॉर्च्यूनर है, उसके ग्लास पे हैंग करना है। देखिए ग्लास पे हैंग करने के लिए बहुत सारे मोबाइल होल्डर्स आते हैं, एक कैप इस कंपनी का मैं यूज करता था पहले, अभी तो टूट गया है, कई साल पहले मैंने उसको लिया था और उसमें काफी अच्छे से मैं फोन को माउंट करके वीडियो लेता था। लेकिन वो 15 Pro Max नहीं था, वो एक छोटा iPhone था, iPhone SE था। उस टाइम पे मैं थोड़े बहुत ब्लॉग्स बनाया करता था। तो 15 Pro Max क्या हैवी फोन है और बेस्ट से बेस्ट, महंगे से महंगा आप मोबाइल होल्डर लेंगे तो बेटर रहेगा। या गोप्रो का जो सक्शन माउंट आता है बहुत ही ज्यादा हैवी रहता है, वो वो लीजिए। उसके ऊपर लगाने का कुछ जुगाड़ आपको लेकिन तलाश करना पड़ेगा कैसे आप फोन को उस पर माउंट कर सकते हैं। अगर आप वो चीज कर सके तो अच्छा रहेगा। या फिर ये जो काम है आपका जो विंड स्क्रीन पे माउंट करके आप वीडियो बनाते हैं, उसके लिए एक छोटा फोन जो है वो आप कंसिडर कीजिए, या फिर कोई और डिवाइस जैसे कोई एक्शन कैमरा वगैरह। और एक और चीज भी बता देता हूँ कि क्योंकि फॉर्च्यूनर का सस्पेंशन बहुत ही जो है ज्यादा बम्पी है, एक बम्पी राइड होती है, तो अगर चीप क्वालिटी का या थोड़ा भी आप इंफीरियर क्वालिटी का प्रोडक्ट लेंगे तो आपका फोन गिर के डैमेज हो सकता है। The awesome boy gamer बोलते हैं iPhone 15 Pro Max के केस को लेकर मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हूँ, मेरा यूजेज रफ है और कौन सा केस लेना चाहिए, ड्रॉप प्रोटेक्शन भी चाहिए और सब कुछ चाहिए। स्पीगन रगेड आर्मर केस लेना चाहिए या फिर ईएसआर का क्लाउड सॉफ्ट केस। देखो ईएसआर और स्पीगन के अगर आप पूछेंगे बीच में तो स्पीगन की क्वालिटी बेटर है, लेकिन इतने भी हैवी और बल्कि केस के लिए आप नहीं जाएंगे तो मुझे लगता है ज्यादा अच्छा रहेगा। ये फोन का मजा ही किरकिरा हो जाता है। तो रिंके के केसेस जो है या फिर मैंने जैसे टोटेम के केसेस को भी रिव्यू किया है, मैंने केस्टिनो के भी किया है, इनके अंदर भी ड्रॉप प्रोटेक्शन बहुत अच्छी मिलती है। केस्टिनो का केस का अभी मैंने जो है एक वीडियो डाला है, यहीं पे रखा हुआ है मेरे टेबल पे, और ये इंपैक्ट प्रोटेक्शन वाला जो है अल्ट्रा इंपैक्ट केस है शायद इसका नाम, ये काफी अच्छा ड्रॉप प्रोटेक्शन देता है और अच्छा खासा मैंने फेंका है इसको हाइट से। तो इन केसेस के लिए आप जा सकते हैं। इनकी वीडियो देखिए आप डेडिकेटेड जो मैंने बनाया, उस पर आपको कूपन कोड भी मिलेगा, केसिनो का मिलेगा, टोटेम का मिलेगा आपको और रिंके का मिलेगा। तीनों के केसेस फैंटास्टिक है और मुझे इनमें जो टॉप के लगते हैं वो रिंके के लगते हैं, फिर केसिनो, फिर टोटेम, सभी बेस्ट है, इनमें से कोई ले सकते हैं। ब्राउन वुल्फ गेमिंग के पास पहले iPhone 11 था, अभी 15 चला रहे हैं, वो मजा आ रहा है उनको, ठीक है। एयरपॉड्स लेना चाहते हैं, एयरपॉड्स प्रो सेकंड जनरेशन लूं या फिर प्रो थ्री का वेट करूं, लीक्स आ रहे हैं और डिस्प्ले के साथ आएगा, डिस्प्ले के साथ आने के मैंने लीक्स देखा नहीं है। बाकी एयरपॉड्स अगर आप यूज करना चाहते हैं और इस साल अगर आपको नहीं लेंगे तो चलता है, तो फिर एयरपॉड्स प्रो थ्री के लिए जाइए, क्योंकि इस साल आना उनका काफी मुश्किल है। मुशीर अहमद बोलते हैं कि आईपैड मिनी यूज कर रहा हूँ, iPad Air M one fifth generation लेना चाहता हूँ, क्या वो मैं ले सकता हूँ या नहीं? अभी आप मत लीजिए कुछ भी। सेवेंथ मई को जो है एप्पल का इवेंट होने वाला है जिसमें आईपैड्स लॉन्च होने वाले हैं, कौन से लॉन्च होते हैं वो देखिए और देख के डिसाइड कीजिए कि कौन सा आपको लेना चाहिए, उसके बाद मैं भी आपको बताऊंगा। और बोलते हैं मैकबुक एयर एम वन जो है मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, लोग बोलते हैं कि इसको शट डाउन मत कीजिए, बस लिड जो है इस तरीके का बंद करके रखिए, तो कौन सा बेटर रहता है। देखिए लिड बंद करना अच्छा है अगर आप उसको यूज करते हैं बार बार, अगर आप बहुत दिन के लिए कहीं जा रहे हैं तो उसको शट डाउन करके भी रख सकते हैं। लिड बंद करने में क्या है, इंस्टेंटली आपका मैकबुक वहीं से ऑन हो जाएगा और बैटरी भी उतनी कंज्यूम नहीं करेगा। पूरा जो रीस्टार्ट होता है उसमें थोड़ा बैटरी ज्यादा कंजम्पशन होता है। आयुष कुमार बोलते हैं iPhone 15 Pro Max लेने का सोच रहा हूँ, सात घंटे मिनिमम रिक्वायरमेंट है, इलेवन स्टैंड में हूँ, वीडियो लेक्चर तो बाकी काम करता हूँ और सोसाइटी में सिस्टम भी बनाना है, तो 15 मैक्स लूँ क्या? बेस मॉडल तो आजकल किसके पास भी मिल जाते हैं। देखो भाई आपने क्या बोल के आपके पेरेंट्स को कन्विंस किया मुझे पता नहीं, 15 Pro Max दिला रहे तो ले लो, क्योंकि उससे ऊपर का कोई फोन अभी आज के टाइम में आपको मिलेगा नहीं, आपका सिस्टम भी बन जाएगा, आपका काम भी हो जाएगा। बाकी जो लेक्चर्स वगैरह के लिए आईपैड्स या फिर मैकबुक जो है वो बेटर रहता है। इतना पैसा है आपके पेरेंट्स के पास, आपको 15 Pro Max दिला सकते हैं तो बेटर है कि एक मैक लीजिए, आपको एक्चुअल में उसमें बहुत ज्यादा फायदा होगा, ना सिर्फ अभी इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, बाकी आगे कॉलेज में भी। विद्याधर सालवी बोलते हैं कि एक वायर्ड चार्जर जो है iPhone 13 के लिए चाहिए मुझे, फर्स्ट मई को बाहर जा रहा हूँ, महिंद्रा क्वांटो गाड़ी है मेरे पास। गाड़ी आपके पास कोई भी है, अगर आपके कार के अंदर सिगरेट लाइटर वाला पोर्ट है तो फिर आप कोई भी रेप्यूटेड मैन्युफैक्चरर का चार्जर ले सकते हैं, सभी अच्छे होते हैं। पीडी वाला लीजिए ताकि आपको फास्ट चार्जिंग भी मिल जाए, जो कि iPhone 13 में सपोर्टेड है। स्पीगन वाला फिलहाल चार्जर मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ मेरे फॉर्च्यूनर के अंदर, और दूसरा चार्जर जो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ वो चार्जर है पीक डिजाइन का ट्वेंटी वोल्ट का चार्जर, जो उनके एक्सेसरीज के साथ फ्री में आया, शायद आप अलग से उसको ले नहीं सकते। स्पीगन के चार्जर के साथ आप जा सकते हैं कार के लिए। शादाब खान बोलते हैं मैं ऑनलाइन बिजनेस करने के लिए मैक थ्री परचेज करना चाहता हूँ। अभी आई मैक थ्री लिख रहे हैं या मैकबुक मुझे पता नहीं, शायद आई मैक लिख रहे हैं। तो बोलते हैं एप्पल प्रोडक्ट्स में ऑनलाइन डाउनलोडिंग करना चार्जेबल है क्या, प्लीज शेयर your advice. देखो एप्पल के जो मैक ओएस है वो बिल्कुल विंडोज ओएस जैसा ही है, आप समझ लीजिए दोनों सेम ही है, बस थोड़ा सा उसका यूआई डिजाइन वगैरह अलग है। फुल फ्लेज कंप्यूटर ही है, कोई चार्ज नहीं लगता आपको कुछ भी डाउनलोड करने के लिए। iPhone में भी चार्ज नहीं लगता, इसमें भी चार्ज नहीं लगता। कोई ऐप अगर आप खरीदते हो तो डेफिनेटली उसका चार्ज लगेगा, लेकिन अगर आप कोई चीज डाउनलोड कर रहे हो, मूवी डाउनलोड कर रहे हो या कोई ऐसा ऐप डाउनलोड कर रहे हो जो फ्री है, तो क्यों आपको चार्ज लगे? आपको थोड़ा रिसर्च करना चाहिए कि आपको एक्जैक्टली क्या डाउनलोड करना है। आप अगर लिख देते तो मैं आपको एडवाइस दे पाता। तन्मय बोलते हैं एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा या पिक्सल एट प्रो। भाई S twenty four ultra overall एक काफी बेटर फोन है एंड्रॉइड साइड में। आज के टाइम में बोलूंगा बेस्ट फोन यही है, लेना है तो ये लो। पिक्सल एट प्रो मैंने यूज करके देखा है, बिल्कुल बकवास फोन है। प्रियादर्शी बोलते हैं कि iPhone का जो व्हाट्सएप है उसका यूआई ग्रीन हो गया है, मैंने इसीलिए iPhone लिया था कि वो ब्लू था तो मुझे अच्छा लगता था, लेकिन अब ये ग्रीन हो गया तो मैं क्या करूं? आप कुछ नहीं कर सकते, ये व्हाट्सएप वालों का डिसीजन है, वो डिसाइड करेंगे कि ब्लू रखना है ग्रीन रखना है, फीडबैक जरूर उनको दे सकते हो। हरजोत सिंह बोलते हैं मलेशिया से इंडिया आ रहा हूँ, वहां पे iPhone 15 Pro Max एक लाख दस हजार रुपए का मिल रहा है, सील पैक, तो इधर से खरीद के मैं इंडिया आके पंद्रह हजार या दस हजार ज्यादा में बेच सकता हूँ क्या, और उसकी वारंटी इंडिया में क्लेम होगी क्या? एप्पल स्टोर से खरीदूं तो बिल्कुल होगी, और दस से पंद्रह हजार में आप एक्स्ट्रा में बेच भी सकते हैं। लेकिन इसमें दो प्रॉब्लम्स है। पहली बात, आपके पास क्या कस्टमर है जो आपसे वो चीज खरीदे, अगर है तो आप बेच सकते हैं, कोई शॉप वाला है तो बेच सकते हैं। दूसरी बात, आप उसको यहाँ पे लाएंगे कैसा? लाएंगे सील पैक तो कस्टम ऑफिसर पकड़ के आपको कस्टम ड्यूटी मार देगा, ओपन करके लाएंगे तो उसका प्राइस जो है कम हो जाएगा। तो ये सब चक्कर में मत जाइए, क्या करना है दस से पंद्रह हजार कमा के आप अपना ट्रिप एंजॉय कीजिए और वापस आराम से आ जाइए, वो बेटर रहेगा आपके लिए। परीक्षित धीमन बोलते हैं क्या बात है सर, कैप्शन में केजरीवाल जी का नाम वीडियो में लाइक नहीं आ रहे हैं क्या? केजरीवाल जी का नाम, मोदी जी का नाम, ओवैसी जी का नाम, योगी जी का नाम, जिसका नाम चाहे मैं वीडियो के अंदर डाल सकता हूं। क्यों? क्योंकि उससे रिलेटेड क्वेश्चन था वीडियो के अंदर। जो चीज रेलेवेंट रहती है तो वीडियो का टाइटल थोड़ा सा अट्रैक्टिव भी बनाना होता है ताकि लोग देखे, लोग उसको वॉच करे। ऑब्वियसली हमारा एक काम है तो हम उसको अच्छे से पैकेज करके ही प्रेजेंट करते हैं, आपके सामने अच्छा थंबनेल बना के ही प्रेजेंट करते हैं। आड़े टेढ़े मुंह बना के या सोती हुई शक्ल डाल के हम थंबनेल तो नहीं बनाते, तो इसका रीजन यही है। बाकी इनका नाम लेके लाइक मुझे क्यों ज्यादा आने वाले, उनके सपोर्टर आके यहाँ पे लाइक करना शुरू कर देंगे या मोदी जी के सपोर्टर आके लाइक करना शुरू कर देंगे। लाइक से हमको कोई फर्क नहीं पड़ता यूट्यूब वीडियो पे, आप लाइक करो चाहे मत करो, एक खुशी होती है कि भाई अपने सब्सक्राइबर्स लाइक कर रहे हैं। बाकी इससे कोई मेरे बैंक अकाउंट में एक एक रुपया आपके एक एक लाइक से बढ़ने वाला भी नहीं है और डिसलाइक से घटने वाला भी नहीं है। और आपके एंटरटेनमेंट के लिए और आपके सामने डांस करने के लिए हमारे आखिरी क्वेश्चन है वाइपर भाई का। वाइपर भाई जो है कौन सा वाइपर है, स्नेक है या टॉयलेट में जो पानी हम ढकेलते हैं कभी धोने के बाद वो वाला वाइपर है, ये तो आप लोग ही डिसाइड करेंगे। बोलते हैं कि नबील आईशीप है और एम और ए सीरीज जो फोन है और अंकल आंटी यूज करते हैं, फिर भी उनके डैड iPhone 12 प्रो यूज करते हैं। तो कोई पूछो कि उनके डैडी भी तो अंकल है तो वो iPhone 12 प्रो क्यों यूज करते हैं? तो मेरे भाई वाइपर, कल को तुम भी जाके अंकल आंटी तो बन जाओगे ना। आप आंटी है क्या अंकल है मेरे को मालूम नहीं, आपका जेंडर तो रिवील यहाँ पे हुआ नहीं है, और मैं भी अंकल बनूंगा। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि 60 साल मेरी उम्र हो जाएगी या 50 साल हो जाएगी मैं अंकल हो जाऊंगा तो जाके वहां पे सैमसंग का एम सीरीज का फोन लेके यूज करने शुरू कर दूंगा, क्योंकि मैंने बोला था। पहले बात मेरे भाई समझ क्या मैंने बोला था, किसी ने मुझे पूछा था क्यों है या किसको पसंद है क्या पसंद है, एक्जैक्टली क्वेश्चन याद नहीं है, तो मैंने वहां पे बोला था कि हाँ उन लोगों के लिए बेटर रहता है, लेकिन टेक सेवी जो रहते हैं उनके लिए ये iPhone और दूसरे हाई एंड फोन जो है वो लोग लेना पसंद करते हैं। तो एम सीरीज ए सीरीज लेने से कोई इंफीरियर नहीं हो जाता, बस मेरा बोलना ये है कि वो जनरेशन के लोग जो है ज्यादा पसंद करते हैं, उनको ज्यादा कैमरा का शौक नहीं रहता, ज्यादा सेल्फीज लेने का शौक नहीं रहता, बस बैटरी लंबी चलनी चाहिए और फोन के स्क्रीन पे जब टच करेंगे टुप टुप पुट पुट ऐसी पानी की बुलबुलों वाली आवाज आनी चाहिए, उस वजह से वो लोग वो फोन लेते हैं। रही बात मेरे डैड की, तो मेरे डैड टेक सेवी है भाई, मेरे डैड है, तो ऑब्वियसली बात है उनको अच्छी चीजें मैं इस्तेमाल करने को दूंगा और वो भी जो है अच्छी चीज यूज करना पसंद करेंगे। बाकी आपके डैडी कौन सा फोन यूज करते हैं आप मुझे कमेंट करके अगली बार वाइपर जरूर बताना। तो यही थी दोस्तों आज के हमारे संडे क्यू एन ए की कहानी। ऐसे ही क्वेश्चन जो है आप लोग पोस्ट करते रहिए, वाइपर जैसे नहीं, आपके जो अच्छे क्वेश्चन है वो वाइपर बाकी अपने पास है यहाँ पे डांस करने के लिए, आपको एंटरटेन करने के लिए। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपका आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.